स्वागत है दोस्तों आप सभी का Channel TechnicalIntellection में। आज हम एक ऐसे फीचर के बारे में जानने वाले हैं जिसकी हमें ज़रूरत पड़ती है, लेकिन हमारे पास उस वक्त ऑप्शन नहीं रहता है, या आप यूँ कह सकते हैं कि हमें पता नहीं होता कि ये कैसे होगा। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ पीडीएफ फ़ाइल के साइज़ को कंप्रेस करने की। जी हाँ, आज हम देखेंगे कि हम किस तरीके से पीडीएफ फ़ाइल के जो साइज़ है उसको कंप्रेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जीनियस स्कैन जो ये ऐप है ये डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर से। और अगर आपको नहीं पता है कि इसमें पीडीएफ फ़ाइल कैसे बनती है तो वो भी मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है, जिसका कि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर आपके पास पहले से कोई पीडीएफ फ़ाइल बनी हुई है और आप उसके फ़ाइल के जो साइज़ है उसे कंप्रेस करना चाहते हैं तो वो भी आप इस ऐप के थ्रू कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सिंपली इस ऐप को ओपन करना है। इसके बाद आपको वो पीडीएफ फ़ाइल सेलेक्ट करना है जिसकी साइज़ को आप क्या करना चाहते हैं, कंप्रेस करना चाहते हैं। तो फ़िलहाल मैंने क्या किया, इसे सेलेक्ट किया, मैंने लॉन्ग प्रेस किया तो ये सेलेक्ट हो गया। ये दोनों पीडीएफ फ़ाइल मुझे यहाँ पर इसलिए दिख रही है क्योंकि मैंने इसी ऐप का यूज़ किया था इन दोनों पीडीएफ को क्रिएट करने में। अगर आपने कहीं और से पीडीएफ क्रिएट किया है, मीन्स किसी और ऐप का यूज़ किया है, तो आप क्या करिए, उसे शेयर विथ जीनियस स्कैन कर दीजिए, तो भी आपका जो पीडीएफ फ़ाइल है वो ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि मैंने क्या किया है, इसे सेलेक्ट किया है। इसके बाद मैं जाऊंगी इस ऑप्शन पर। जैसे ही मैंने शेयर वाले आइकन पे टच किया, आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर नेम यानी कि आपकी जो पीडीएफ फ़ाइल का नाम है वो, फॉर्मेट यानी कि ये पीडीएफ फॉर्म में चाहिए या आपको इमेज फॉर्म में चाहिए, उसके बाद है फ़ाइल साइज़। जी हाँ, यही है वो ऑप्शन जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, पीडीएफ फ़ाइल के जो साइज़ है उसे कंप्रेस कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पर टच करना है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि आपके सामने ऑप्शन है लार्ज, मीडियम, स्मॉल। आपका एक्चुअल साइज़ है, उसके अलावा आपके पास लार्ज, मीडियम, स्मॉल, इन तीनों में से आपको एक सेलेक्ट कर सकते हैं, या आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो आप जो भी साइज़ यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, आपका जो फाइल है उस साइज़ पर कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए देखते हैं। फ़िलहाल है हमारा 326। अब हम करते हैं लार्ज, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 187 आ गया। इसके बाद आपको क्या करना है, डिवाइस मेमोरी पर टच करना है। जहाँ भी आप लोकेशन पहले से सेट किए होंगे आप ये पीडीएफ फ़ाइल सेव का, तो आपकी जो फाइल है वहाँ पर सेव हो जाएगी। जैसे ही आप डिवाइस मेमोरी करेंगे तो क्या हो जाएगा, अब हमें करना है अलाउ एक्सेस टू पीडीएफ, इसके बाद फिर करना है अलाउ, और अब आपकी जो फाइल है उसकी जो साइज़ है वो हो गई है 167 लार्ज। चलिए चेक करते हैं। इसके लिए आपको सिंपली इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको फिर से क्या करना है, इस शेयर वाले आइकन पर जाना है।
और अब आप देख सकते हैं फ़ाइल का जो साइज़ है वो है लार्ज 187। तो इस तरीके से आपने क्या किया, अपने पीडीएफ फाइल के साइज़ को कंप्रेस कर लिया बहुत ही इजी तरीके से। उम्मीद करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा और आपके काम को और भी स्मार्ट तरीके से करने में आपकी हेल्प करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.